हेलो बच्चों, आज सातवीं कक्षा के वसंत पाठ्य पुस्तक से लिया गया हिमालय की बेटियाँ नामक अध्याय का वाचन करने वाली हूँ। ये निबंध है, आप भी साथ में ही पढ़िएगा। ओके, लेट्स स्टार्ट. अभी तक मैंने उन्हें दूर से देखा था। बड़ी गंभीर, शांत, अपने आप में खोई हुई लगती थी। संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थीं। उनके प्रति मेरे दिल में आदर और श्रद्धा के भाव थे। माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता। परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थीं। मैं हैरान था कि यही दुबली पतली गंगा, यही यमुना, यही सतलज समतल मैदानों में उतरकर विशाल कैसे हो जाती हैं। इनका उछलना और कूदना, खिलखिलाकर लगातार हंसते जाना, इनकी यह भावभंगी, इनका यह उल्लास कहाँ गायब हो जाता है मैदान में जाकर। किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतूहल और विस्मय नहीं होता जितना कि इन बेटियों की बाल लीला देखकर। कहाँ ये भागी जा रही हैं? वो कौन लक्ष्य है जिसने इन्हें बेचैन कर रखा है? अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी अगर इनका हृदय अतृप्त ही है तो वह कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा? बर्फ जली नंगी पहाड़ियाँ, छोटे छोटे पौधों से भरी घाटियाँ, बंधुर अधित्यकाएं, सरसब्ज उपत्यकाएं, ऐसा है इनका लीला निकेतन। खेलते खेलते जब ये जरा दूर निकल जाती हैं तो देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफेदा, कैल के जंगलों में पहुंचकर शायद इन्हें बीती बातें याद करने का मौका मिल जाता होगा। कौन जाने बुढ़ा हिमालय अपनी इन नटखट बेटियों के लिए कितना सिर धुनता होगा। बड़ी बड़ी चोटियों से जाकर पूछिए तो उत्तर में विराट मौन के सिवाय उनके पास और रखा ही क्या है।
सिंधु और ब्रह्मपुत्र ये दो ऐसे नाम हैं जिनके सुनते ही रावी, सतलुज, व्यास, चनाब, झेलम, काबुल, कपिशा, गंगा, यमुना, सरयू, गंडक, कोसी आदि हिमालय की छोटी बड़ी सभी बेटियाँ आँखों के सामने नाचने लगती हैं। वास्तव में सिंधु और ब्रह्मपुत्र स्वयं कुछ नहीं है। दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद न जाने कब से इकट्ठा हो होकर इन दो महानदों के रूप में समुद्र की ओर प्रवाहित होती रही है। कितना सौभाग्यशाली है वह समुद्र जिसे पर्वतराज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ पकड़ने का श्रेय मिला। जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा, उनके ख्याल में शायद ही यह बात आ सके कि बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेला करती हैं। माँ बाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले न हो, लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ वह रूप कि हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती है। कालिदास के विरही यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था, वेत्रवती नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना, तुम्हारी वह प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। यह बात इस चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई और सोचा कि शायद उस महाकवि को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। दरअसल जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शक्लों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है, किंतु माता बनने से पहले यदि हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज है। और थोड़ा आगे चलिए, इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा। ममता का एक और भी धागा है जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं। बहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया है। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी। थोलिंग तिब्बत की बात है, मन उचट गया था, तबीयत ढीली थी। सतलज के किनारे जाकर बैठ गया। दोपहर का समय था, पैर लटका दिए पानी में। थोड़ी ही देर में उस प्रगतिशील जल ने असर डाला। तन और मन ताज़ा हो गया तो लगा मैं गुनगुनाने।
जय हो सतलज बहन तुम्हारी, लीला अचरज बहन तुम्हारी, हुआ मुदित मन हटा खुमारी, जाओ मैं तुम पर बलिहारी। तुम बेटी यह बाप हिमालय, चिंतित पर चुपचाप हिमालय, प्रकृति नटी के चित्रित पट पर अनुपम अद्भुत छाप हिमालय। जय हो सतलज बहन तुम्हारी। हिमालय की बेटियाँ नागार्जुन जी द्वारा लिखा गया एक प्रसिद्ध निबंध है और लेखक प्रस्तुत निबंध में नदियों के प्रति अपार श्रद्धा व आदर भाव प्रकट करते हैं और वही नदियों को माँ, दादी, मौसी, मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता था और वह आश्चर्य प्रकट करता है, करते हैं कि कैसे दुबली पतली गंगा, यमुना, सतलज मैदानों में उतरकर विशाल हो जाती है और मैदानों में उतरकर विशाल हो जाती है। वे अपने महान पिता के विराट प्रेम पाकर भी यदि इनका हृदय अतृप्त है तो कौन वह होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा। और बर्फ से ढकी पहाड़ियाँ, छोटे छोटे पौधों से भरी घाटियाँ और अधिक आदित्यकायम सर्वसब्ज उपत्यकायम आदि हैं और खेलते खेलते ये दूर निकल जाती हैं तो देवदार, चीड़, सरोम, चिनार, सफ़ेद कैल के जंगलों में पहुंचकर शायद इन्हें बीती बातों को याद करने का मौका निकल जाता होगा, ऐसे लेखक कहते हैं। सिंधु और ब्रह्मपुत्र के बीच रावी, सतलज, चेनाब, चनाब, झेलम, गंगा, यमुना, गंडक आदि कई छोटी बड़ी नदियाँ हैं जो हिमालय की ही बेटियाँ हैं। और हिमालय के ये पिघले हुए जो दिल की एक एक बूंद, पिघले हुए बर्फ या दिल की एक एक बूंद न जाने कब से इकट्ठा होकर इन दो महानदियों के रूप में नदी बनकर समुद्र की ओर प्रवाहित होती रहती है। और लेखक के ख्याल में, लेखक को ख्याल आता है कि बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियां बनकर ये नदियां कैसे खेल खेला करती हैं और यह दृश्य पहाड़ी लोगों को भले ही आकर्षित न करे, लेकिन लेखक को हिमालय को लेखक हिमालय को ससुर और समुद्र को दामाद कहने में कोई उनको झिझक नहीं होती है। और ऐसी परिस्थिति में कालिदास ने अपने काव्य में विरही यक्ष का जो वर्णन किया है, उनमें मेघदूत में कहा गया है कि बेतवा नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना और तुम्हारी प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। और कालिदास को भी इन नदियों का सचेतन रूपक पसंद था, लेखक कह रहे हैं। और काला कालेकर कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है और लेखक इन नदियों को हिमालय की बेटियाँ कहना अधिक पसंद करते हैं। और बहन का स्थान कितने कवियों ने, और वे, वे बता रहे हैं कि बहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया होगा। लेखक का मन जब उचट जाता है तो वह तिब्बत में सतलज के किनारे जाकर बैठ जाते हैं और दोपहर के समय वे पैर लटका कर वह पानी में बैठ जाते हैं और थोड़ी देर में प्रगतिशील जल ने असर कर मन को उन, उनके मन को तरोताज़ा कर दिया होता है और कवि गीत गुनगुनाने लगते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाइएगा। अभी अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you.